किसान भाइयों, पश्चिमी विक्षोभ एक बार फिर सक्रिय हो गया है और पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव से इस बार ज़्यादा बारिश देखने को मिलेगी। उत्तरी भारत में और उत्तर पश्चिमी के कई राज्यों में हरियाणा, राजस्थान, पंजाब, उत्तर प्रदेश के अलावा मध्य प्रदेश और बिहार में भी ज़बरदस्त बारिश देखने को मिल सकती है। 19 फरवरी से लेकर 23 फरवरी तक यह पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय रहेगा। तो कौन-कौन से राज्यों में कितनी बारिश होगी, कहां पर ओलावृष्टि की संभावना है, कहां पर तेज हवा के साथ बारिश होने की संभावना है, तो बिल्कुल सटीक जानकारी मिलेगी इस वीडियो में। चलिए देख लेते हैं। 19 से 21 फरवरी के बीच पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, पश्चिमी उत्तर प्रदेश और 20 से 21 फरवरी के बीच पूर्वी उत्तर प्रदेश और उत्तरी मध्य प्रदेश में व्यापक हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। पूरी पूरी 19 से 21 फरवरी के बीच उत्तरी राजस्थान में कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। वहीं 19 से 21 फरवरी के बीच उत्तरी राजस्थान में कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। 19 से 20 फरवरी के बीच पंजाब, हरियाणा, दिल्ली और पश्चिम उत्तर प्रदेश में चिटपुट ओलावृष्टि की गतिविधियों के साथ गरज के साथ बिजली गिरने और तेज हवाएं चलने की संभावना है। तो पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में ज़्यादा तेज हवाओं के साथ बारिश होने की संभावना है और प्लस इसके साथ कहीं-कहीं पर ओलावृष्टि की गतिविधि भी देखने को मिलेगी, यानी कि कहीं-कहीं पर इन क्षेत्रों में, इन राज्यों में ओले गिरने की भी संभावना है। तो यह चीज़ ध्यान में रखें। इसके साथ ही 21 से 24 फरवरी के बीच सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश और बर्फबारी की भी संभावना है। तो इस प्रकार से आने वाले 19, 20, 21, 22, 23, 24 फरवरी तक मौसम एक बार फिर बदलेगा। कल रात से मौसम में बदलाव आपको देखने को मिला होगा। पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव से मैंने जो आपको बताया, इन राज्यों के अंदर बारिश देखने को मिलेगी। कहीं पर ज़्यादा तो कहीं पर कम बारिश होगी और कुछ स्थानों पर क्षेत्रों में ओलावृष्टि की भी संभावना है। खासकर हरियाणा, राजस्थान, पंजाब और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में ओले गिरने की भी संभावना ज़्यादा से ज़्यादा है। तो इस वीडियो को दूसरे किसानों तक जरूर शेयर करें ताकि और लोगों को भी मौसम के बारे में जानकारी मिल सके। नमस्कार किसान भाइयों।